दोस्तों, अगर आप लोग यूपी scholarship का renewal का फॉर्म भरने जा रहे हो, किसी भी कोर्स का बीए, बीकॉम, बीएससी, किसी भी कोर्स अगर आप लोग renewal का फॉर्म भर रहे हो और अगर आपको NPCI वाले ऑप्शन में problem आ रही है, आपका ये सत्यापित नहीं हो पा रहा है, मतलब जब आप लोग फॉर्म को लॉगिन करोगे, इसके बाद थ्री लाइन के साइन पर क्लिक करोगे तो यहाँ आपको यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा NCPI सत्यापन हेतु। अगर आपका ये ऑप्शन कंप्लीट नहीं हो पा रहा है तो ये वीडियो स्पेशल आपके लिए ही बनाई गई है। अगर आपका ये ऑप्शन सत्यापित हो जाता है तो आपका अगला स्टेप ओपन हो जाएगा, वरना आपका अगला स्टेप ओपन नहीं हो रहा होगा, ठीक है। तो अगर आपको इसमें दिक्कत आ रही है तो आप लोग यहाँ पर ध्यान देंगे, हमारे साथ भी ये दिक्कत आ रही थी, अब हमारा भी सत्यापित हो चुका है, ठीक है। किस तरह से हुआ है कंप्लीट मैं आपको बताने वाला हूँ, करके दिखाने वाला हूँ। तो जितने भी स्टूडेंट्स को इसको सत्यापित करने में दिक्कत आ रही है, और सभी स्टूडेंट को मैं कह रहा हूँ, सभी स्टूडेंट्स को पहले अपने आधार कार्ड और बैंक के स्टेटस को चेक करना है, ठीक है। आधार बैंकिंग स्टेटस को आपको चेक करना है। इसके लिए आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद में आपको सर्च बार में टाइप करना है Aadhaar bank linking status, search करेंगे। इसके बाद में आपको फर्स्ट वाली इस वेबसाइट पर क्लिक कर देना है, ठीक है। इसका लिंक भी आपको हम प्रोवाइड करा देंगे, डिस्क्रिप्शन में आपको ये लिंक मिल जाएगा। इसके बाद में आप लोग नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद में आपको यहाँ पर दिखाई देगा Aadhaar linking status, bank seeding status, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आप लोगों को लॉगिन वाले इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, लॉगिन विद आधार ओटीपी, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आप लोगों को यहाँ पर अपना आधार कार्ड का नंबर डालना है, ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पर डालना है। इसके बाद में आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। अब आपके मोबाइल फ़ोन पर एक ओटीपी जाएगा, जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक है। कि अगर आपका फ़ोन नंबर आपके आधार नंबर से लिंक नहीं है तो तुरंत ही अपना फ़ोन नंबर अपने आधार कार्ड से लिंक कराएं, वरना आपका ना तो ये स्टेटस चेक होगा ना ही फॉर्म भरा जाएगा, ठीक है। इसलिए तुरंत ही आपको अपना फ़ोन नंबर आपके आधार नंबर से लिंक कराना है। तो फ़ोन नंबर यहाँ पर डाल दें जिस जो आपके आधार नंबर से लिंक है, उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो आप लोग को यहाँ पर डालना है। इसके बाद में आप लोगों को लॉगिन पर क्लिक करना है। अब ध्यान से आप लोग यहाँ पर देखेंगे, देखिए जैसे आप लोग ओटीपी डालने के बाद सत्यापित करोगे, लॉगिन करोगे, इसके बाद में अगर आपके सामने स्टेटस ये शो करता है no bank record is found for this Aadhaar number, तो इसका मतलब है कि आपका आधार नंबर आपके बैंक अकाउंट से लिंक नहीं है, ठीक है। तुरंत ही आपको अपना आधार नंबर आपके बैंक अकाउंट से लिंक कराना है। इसके लिए आपको अपने अकाउंट की केवाईसी करानी होगी, ठीक है। ऐसे कंडीशन में आपका जो स्टेटस होगा बैंक का वो इनएक्टिव दिखाएगा। अगर एक्टिव होगा तो आपका सही है, वरना आपको अपने अकाउंट की केवाईसी करानी है। केवाईसी के लिए आप लोग यहाँ पर ध्यान देंगे। आप लोग केवाईसी किसी कैफ़े से भी करा सकते हैं या फिर जहाँ भी आपकी बैंक है आप लोग अपनी बैंक जाकर भी केवाईसी करा सकते हैं। केवाईसी कराने के लिए आपको इस तरीके के फॉर्म मिलेगा। फॉर्म में आपको एक फ़ोटो लगाना होगा, ठीक है। यहाँ पर यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर डालना होगा इस वाले कॉलम में। यहाँ पर आपको अपना फुल नेम डालना होगा। यहाँ से अगर आप गर्ल्स हैं तो डब्ल्यू ओ यानी सॉरी डी ओ आपको सिलेक्ट करना होगा, डॉटर ऑफ। और अगर आपको बॉय हैं तो आपको सन ऑफ सिलेक्ट करना होगा और यहाँ पर आपको अपने फादर का नेम डालना होगा। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर डालनी होगी। पैन कार्ड अगर आपके पास है तो आप लोग यहाँ पर डाल सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं। इसके बाद नीचे मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर डालना होगा, ईमेल आईडी आपको यहाँ पर डालनी होगी। इसके बाद नीचे यहाँ पर आपको अपने सिग्नेचर करने होंगे और ये फॉर्म आपको जहाँ भी आप अपना केवाईसी करा रहे हैं, कैफ़े पर या फिर बैंक में, उनको दे देना होगा, ठीक है। वो आपकी केवाईसी कंप्लीट कर देंगे। अब केवाईसी कंप्लीट कराने के बाद में दोबारा से आपको अपना स्टेटस चेक करना है बैंक वाला, ठीक है। दोबारा से आप लोग स्टेटस चेक करेंगे तो आपके सामने ये आएगा, congratulations your Aadhaar bank mapping has been done. अब आपका आधार नंबर आपके अकाउंट नंबर से लिंक हो गया है। नीचे आप लोग आएंगे, आपको यहाँ पर दिखेगा एक्टिव और आपकी जो भी बैंक होगी वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगी, ठीक है। आपका आधार नंबर भी यहाँ पर शो हो जाएगा। अब आपका N P C I वाला ऑप्शन आराम से सत्यापित हो जाएगा। कैसे होगा मैं आपको अभी बताता हूँ। तो आप लोगों को यूपी scholarship की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। इसके बाद में आप लोगों को स्टूडेंट वाले इस सेक्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको दिख रहा होगा रिन्यूअल लॉगिन, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे। अब आपका फॉर्म जिस भी कैटेगरी का है, अगर B A, B com, B S C किसी भी अंडर ग्रेजुएट फिर पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स का है तो post matric other than student login पर क्लिक करना है। इंटर वाले स्टूडेंट इस पर क्लिक करें और ये अदर स्टेट के स्टूडेंट इस पर क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। और नाइन टेंथ के लिए वाला ऑप्शन सबसे ऊपर वाला ऑप्शन है, तो आपका जो भी आप लोग इस पर क्लिक कर दें। इसके बाद में आप लोग अपने फॉर्म को लॉगिन कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा इस साल का, नीचे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी, पासवर्ड डालना होगा, ये कैप्चा कोड यहाँ पर डालना होगा। इसके बाद में आपको सबमिट पर क्लिक करना होगा, आपका फॉर्म आप लॉगिन हो जाएगा। अब आपका फॉर्म लॉगिन हो जाएगा, ठीक है। स्टूडेंट पैनल आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब आपको इस थ्री लाइन के साइन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में अब यहाँ पर जो आपका N C P I ये वाला ऑप्शन ओपन हो रहा होगा इस तरीके, जैसे कि हमारा ये वाला ऑप्शन ओपन हो रहा है क्योंकि हमारा ये वाला ऑप्शन कंप्लीट हो चुका है N P C I वाला, इसलिए हमारा नेक्स्ट स्टेप ओपन हो रहा है। आपका ये वाला स्टेप ओपन हो रहा होगा अगर ये कंप्लीट नहीं हुआ होगा, ठीक है। तो, तो आपका ये वाला स्टेप ओपन हो रहा होगा, इस पर आप लोग क्लिक कर देंगे। तो जैसे आप लोग उस पर क्लिक करेंगे अब आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा। अब आपकी डिटेल्स आपको यहाँ पर शो हो जाएगी। आप लोग नीचे आएंगे, नीचे आपको दिख रहा होगा चेक N P C I status, इस पर आप लोगों को एक बार ओनली क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करते ही आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। केवल आपको एक बार इस पर टिक कर देना है, इस वाले ऑप्शन पर टिक करते ही ये आपका सत्यापित हो जाएगा। टिक करते ही आप लोग स्टूडेंट पैनल वाले ऑप्शन पर डायरेक्टली ही पहुंच जाएंगे। अगर वहाँ पर नहीं पहुँचते हैं तो आपका ये कंप्लीट नहीं होगा। अगर आपका आधार नंबर आपके बैंक अकाउंट से लिंक है और इस पर क्लिक करने के बाद भी आपका सत्यापित नहीं हो रहा है तो आपको कुछ टाइम का वेट करना है, कम से कम 24 घंटे का आपको वेट करना है, ठीक है। 24 घंटे के बाद में दोबारा से आपको इसी तरीके से इस पर क्लिक करना है। एक बार इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद में आपका ये सत्यापित हो जाएगा। डायरेक्ट आप लोग स्टूडेंट पैनल वाले उसी पेज पर पहुंच जाएंगे, होम पेज पर।
अब डायरेक्टली आप लोग इस पेज पर आ जाएंगे। अब आपका पहला स्टेप आपके सामने कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से स्टेप वन पर ग्रीन टिक आ जाएगा। अब यहाँ पर आप लोग जब क्लिक करेंगे तो आपका ये वाला ऑप्शन कंप्लीट हो गया होगा। नेक्स्ट स्टेप आपका ओपन हो रहा होगा। नेक्स्ट स्टेप है नवीनीकरण आवेदन पत्र को संशोधित करें। तो ये स्टेप हम आपको नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करके दिखाएंगे, ठीक है। फिलहाल हम इसके बारे में आपको बता रहे थे, ये स्टेप आपको इस तरीके से कंप्लीट करना है। तो आप लोग फिलहाल अपना ये वाला ऑप्शन NCPI वाला ऑप्शन इस तरीके से कंप्लीट कर लें और बाकी नीचे के फॉर्म के लिए जो वीडियो बनी हुई है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। उस वीडियो को जाकर देख लें, नीचे का फॉर्म आपको किस तरह से भरना है वो हमने आपको भरकर दिखा दिया है। चाहे आपका आधार कार्ड आपके बैंक अकाउंट से लिंक हो या फिर नहीं हो, हर कंडीशन में आपको अपना स्टेटस चेक करना है। बैंक वाला स्टेटस चेक करने से आपका ये स्टेटस अपडेट होगा, ठीक है। अपडेट होने के बाद में ये स्टेटस आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो हर स्टूडेंट को ये स्टेप कंप्लीट करना है, मतलब हर स्टूडेंट को अपना स्टेटस चेक करना है बैंक वाला। और ध्यान रखेंगे, मैं आप लोगों को बता दूं कि scholarship के फॉर्म भरने की लास्ट डेट जो है वो है आपकी इकतीस दिसंबर तक, ठीक है। फिलहाल ये इकतीस दिसंबर है, आगे बढ़ने के चांसेस हैं, कम से कम पंद्रह जनवरी तक ये डेट आगे बढ़ सकती है। फिलहाल इकतीस दिसंबर तक है। जिन भी स्टूडेंट्स का रिजल्ट नहीं आ पाया है अब तक, उनका रिजल्ट भी उस टाइम तक आ जाएगा और फॉर्म भी भर सकते हैं, क्योंकि डेट आगे बढ़ जाएगी, ठीक है। टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, ये डेट अभी आगे बढ़ेगी जब तक सभी कोर्सों के रिजल्ट आ जाएंगे। कंप्लीट करने के बाद में आपको एक कच्चा प्रिंट निकाल लेना है। कच्चा प्रिंट कहाँ से निकालेंगे, तो यहाँ पर देखें आपको दिख रहा होगा जांच हेतु आवेदन प्रिंट करें, इस पर क्लिक करके कच्चा प्रिंट निकाल लेंगे। इसके बाद में कॉलेज में चेक करा कर आएंगे। कॉलेज में चेक कराने के बाद में आपको जो भी करेक्शन करना हो वो दोबारा यहीं से होगा। नवीनीकरण हेतु आवेदन पत्र को संशोधित करें, यहाँ से करेक्शन होगा। करेक्शन करते ही आपका फॉर्म फाइनल लॉक हो जाएगा। तो जब करेक्शन करने जाओ तो फाइनल देख लेना कि आपको क्या क्या करेक्ट कराना है, बाद में कोई करेक्शन नहीं होगा, ठीक है। करेक्शन करते टाइम ही आपका फॉर्म फाइनल लॉक हो जाएगा। लॉक करने के लिए अलग से आपको कुछ नहीं करना है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि जब आप लोग करेक्शन करने जाओ, जो भी आप लोग चेंजेस करने जाओ, ध्यान से कर लेना एक ही बार में, ठीक है। बार बार आप लोग को मौके नहीं मिलेंगे। एक बार में करेक्शन करने के बाद में खुद ही ये फाइनल लॉक हो जाएगा और ऊपर के जितने स्टेप हैं यहाँ तक के सभी कंप्लीट हो जाएंगे। एप्लीकेशन लॉक वाला स्टेप भी कंप्लीट हो जाएगा। फिर केवल हार्ड कॉपी निकालने के लिए ऑप्शन ये ओपन नहीं होगा, ठीक है। ये ओपन होगा आपका तीन दिन के बाद में। हार्ड कॉपी आपकी फाइनल लॉक करने के तीन दिन बाद निकलेगी। हार्ड कॉपी आपकी निकलेगी यहाँ से। जांच के उपरांत आवेदन पत्र सबमिट करें, संस्था में जमा करने हेतु आवेदन पत्र की कॉपी निकालें। तो यहाँ से आपकी आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी निकलेगी, मतलब, ठीक है, फाइनल वाली। तो इस प्रकार से आप लोग अपना पूरा फॉर्म भर सकते हैं। मैं आपको दोबारा से फॉर्म भरकर भी दिखा दूँगा। अगर आपको कोई दिक्कत आए किसी भी तरीके, अगर आपको कोई problem सामने आती है तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। आपके हम problem को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग एक लाइक ज़रूर करें, अपने सभी दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर करें और इस scholarship से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से ज़रूर मिलेगी, आगे मिलती रहेंगी, ठीक है। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आगे की वीडियोज़ भी आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी। आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो अपने क्वेश्चन को आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो thanks for watching this video.